Friends, welcome back to my channel. Friend, आप लोग कैसे हो ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड, आप लोगों के लिए न्यू kitchen tips लेके हम आ गए। फ्रेंड फ्रेंड ये छोटे छोटे टिप्स हैं जो हमारे कामों को बहुत आसान बना देते हैं। तो फ्रेंड, आप लोग वीडियो में बने रहिएगा। हमने कौन कौन से kitchen tips शेयर किया है फ्रेंड। तो अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे हम कोई वीडियो डालें आप लोगों को नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। तो चलिए देख लेते हैं फ्रेंड, हमने कौन कौन से kitchen tips शेयर किया है। तो पहले kitchen tips ये है फ्रेंड के जी, यानी जिस थैला में हम लोग चावल लाते हैं, जो थैला चावल वाला रहता है उसको यानी चावल को निकाल के फिर उसको हम लोग ऐसे फेंक देते हैं। तो फ्रेंड, ऐसे ना फेंक कर इसको चलिए आज बहुत अच्छा यूज़ देख लेते हैं। तो फ्रेंड, आप भी पेड़ पौधे के शौकीन हैं तो आप इसमें बहुत अच्छा यूज़ कर सकते हैं इस थैले को। तो इसमें क्या करिए कि आप इस तरीके से इसमें मिट्टी भर दीजिए और ऊपर से थोड़ा सा फोल्ड कर दीजिए, जैसे कि ये दिखाया गया वीडियो में, ये नीचे की तरफ थोड़ा सा फोल्ड कर दीजिए और फिर इसमें आप मिट्टी भर दीजिए इस प्रकार से। तो इसमें आप अपनी जो भी पेड़ पौधे लगाना चाहते हैं तो इस थैले में लगा सकते हैं फ्रेंड। और ये जो थैला रहता है काफ़ी मजबूत रहता है, ऐसे ही ये नहीं फटता है। तो आप इसमें यानी अपने मनपसंद का कोई पेड़ पौधा और जो भी ऐसी सब्जियां होती हैं उनको भी आप इसमें उगा सकते हो। फ्रेंड, ये टिप्स आप लोगों को कैसी लगी ज़रूर बताइए, कमेंट करिएगा। तो चलिए फ्रेंड, अगली टिप्स देख लेते हैं। अगली टिप्स कौन सी है। तो फ्रेंड, अगली टिप्स ये क्या है कि किचन का काम हम लोग करते ही हैं और क्या रहता है कि इस समय ठंड का टाइम है तो स्वेटर भी पहने रहते हैं, तो बार बार ऊपर करना और फिर नीचे हो जाता है, फिर ऊपर करना, तो इस तरह स्वेटर भी गीली हो जाती है। तो चलिए देख लेते हैं फ्रेंड, आज ये बहुत अच्छी टिप्स है। और ये देखिए, आप इस प्रकार से एक आलपिन ले लीजिए और इस प्रकार से स्वेटर और चूड़ी को दोनों को इस प्रकार से लगा दीजिए, तो और इसको फिर ऊपर कर दीजिए। तो ये चूड़ियाँ जो है तो नीचे नहीं आएंगी और जो है तो स्वेटर भी आपका नीचे नहीं आएगा और आप आसानी से काम कर लेंगे। नहीं तो ये क्या रहता है, बार बार नीचे तरफ आता है और फिर हम लोग बार बार ऊपर करते हैं, तो इस तरह स्वेटर भी गीला होता है और फिर ठंड के टाइम है तो हम लोग को फिर ठंड लगता है। तो आप दोनों में इसी तरह से पिन को लगा लीजिए, तो आपको बहुत यानी यानी हेल्प हो जाएगी फ्रेंड। तो फ्रेंड, ये kitchen tips कैसी लगी आप लोगों को ज़रूर बताइए, कमेंट करिएगा। और ये तो हम लोगों के लिए बहुत अच्छी है फ्रेंड, और हमारे जो काम है टाइम भी यानी बचेगा बार बार ऊपर नीचे करने से। तो इस तरह एक बार कर लिए और फिर अपना फटाफट काम कर लिए, अपना काम भी जल्दी हो जाएगा। तो फ्रेंड, ये टिप्स आप लोगों को ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो फ्रेंड वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड, अगली टिप्स देख लेते हैं। अगली टिप्स कौन सी है। तो फ्रेंड, अगली टिप्स इस प्रकार बैग से है। क्या रहता है, साइड बैग जो हम लोग लिए रहते हैं, तो कभी-कभी क्या रहता है उसकी चैन यानी नहीं हो जाए, खुल जाती है। तो आप क्या करिए कि इस प्रकार से चैन को लॉक कर दीजिए। चैन को पहले बंद करिए, फिर इस प्रकार से जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है, इस प्रकार से आप चैन को बंद करिए और फिर वहीं पे ये देखिए इस तरह से आप पिन को से इसको लॉक कर दीजिए। तो अब आपका जो चैन है तो इधर उधर नहीं खिसकेगा, एक जगह रहा आएगा। तो फ्रेंड ये टिप्स आप लोगों को ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो फ्रेंड तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो ये देखिए एक भी इधर उधर नहीं हो रहा, पिन एकदम से चैन को लॉक कर दी है। तो फ्रेंड ये टिप्स तो बहुत अच्छी है और कभी कभी क्या रहता है कि जो हमारा चैन रहता है तो ढीला रहता है तो इधर यानी खुल जाता है। तो आप लोग ये टिप्स ज़रूर अपना सकते हैं और करके देखिएगा और ज़रूर आप लोगों को पसंद आएगी। तो चलिए फ्रेंड अगली टिप्स देख लेते हैं, अगली टिप्स कौन सी है। तो फ्रेंड अगली टिप्स भी बैग से रिलेटेड है। ये भी यानी क्या रहता है, ये जो साइड बैग रहता है तो इस तरह से उसमें जिप वगैरह अंदर कोई भी नहीं बना नहीं रहता है थैला। तो क्या रहता है कि हम लोग पैसे ऐसे ही रख देते हैं अंदर और कभी-कभी क्या रहता है चैन भी खुली रहती है तो पैसा यानी बाहर भी निकल आते हैं। तो क्या करिए, चलिए देख लेते हैं। आज बहुत अच्छा एक टिप्स आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। इस प्रकार आपके पास ज्वेलरी बैग छोटा रहता है, हम लोग जाते हैं ज्वेलरी लेने कुछ भी तो बैग छोटा मिल जाता है, तो आप इस प्रकार से इसको ले लीजिए और इसको क्या करिए कि इस प्रकार से इसको अंदर से टक कर लीजिए। एक पिन लीजिए, पिन से इसको आप ये देखिए जैसे वीडियो में दिखाया जा रहा है इस प्रकार से इसको लगा लीजिए। ये देखिए फ्रेंड, और फ्रेंड ये बहुत अच्छा ही रहा हमारे बैग में, तो बिल्कुल भी अंदर कोई भी जिप नहीं थी और कोई भी यानी पाउच रखने का नहीं था अंदर। तो इस प्रकार से आप ये इस यानी इस टिप को इस तरह से इसको लगा के और पैसा भी इसमें आप अंदर रख सकते हैं और मोबाइल फिर रख दीजिए तो इधर उधर आपको आसानी से देखिए कितनी अच्छी टिप्स है फ्रेंड। तो फ्रेंड ये टिप्स आप लोगों को ज़रूर पसंद आई होगी। तो अगर पसंद आई हो फ्रेंड तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। ये देखिए कितना यानी अब बैग जो है तो अंदर से आप इसमें अंदर कुछ भी पैसा और ऐसे रख दीजिए, आपका पैसा इधर उधर गिरेगा नहीं और एक जगह रहेगा। तो फ्रेंड अगली टिप्स देख लेते हैं, अगली टिप्स कौन सी है। तो अगली टिप्स ये फ्रेंड क्या रहता है, इस प्रकार कप से है। कप ये रहता है कि फ्रेंड ये जो इसकी डंडी रहती है पकड़ने वाली, ये वाली, ये टूट जाती है तो कप हमारा जो है तो ख़राब हो जाता है। अभी इसको कैसे किसी को इसमें चाय देंगे और अच्छा भी नहीं लगता और टूटा हुआ कप में चाय पीना भी नहीं चाहिए। तो फ्रेंड चलिए आज इसको बहुत अच्छा यूज कर लेते हैं। तो क्या करेंगे फ्रेंड कि इस प्रकार से जो हमारी यानी छिलनी रहती है और कद्दूकस रहता है तो उसको ये जो धार होती है तो ख़त्म हो जाती है। तो आप इस प्रकार से इनमें ऐसे <clears throat> घिस के इनमें धार ला सकते हैं। चक्कू में भी ऐसे घिस के फ्रेंड तो इस प्रकार से हम इसको घिसने में और घिस लेंगे और इस प्रकार इसमें भी घिस लेंगे। इसकी भी धार ख़त्म हो चुकी है तो आप जब भी छिलनी, चक्कू और की धार ख़त्म हो गई हो तो इस प्रकार से आप इसमें धार कर सकते हैं। और कप तो रहता है घर में, टूटते रहते हैं, बच्चे भी गिराते रहते हैं तो आप इस प्रकार से इन कपों को यानी रखे रहिए जब भी आपको ज़रूरत पड़े तो इनको इनमें रगड़ दीजिए। तो आपके जो है तो चक्कू, छिलनी जो है सब तेज़ हो जाएँगे और इसमें धार अच्छी आ जाती है फ्रेंड। तो फ्रेंड ये टिप्स आप लोगों को कैसी लगी ज़रूर बताइए, कमेंट करिएगा। अगर अच्छी लगी हो तो फ्रेंड वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। चलिए फ्रेंड अगली टिप्स देख लेते हैं, अगली टिप्स कौन सी है। तो फ्रेंड इस समय ठंड का मौसम है, मुरमुरा तो यानी हेल्दी रहता है, ठंड के मौसम में खाया जाता है। तो आप क्या करिएगा, अगर मुरमुरा आपको पसंद है और गुड़ के साथ अगर पसंद है तो चलिए आज मुरमुरा और गुड़ का लड्डू बनाते हैं। तो क्या करिए कि यहाँ पर आप ले लीजिए, आप जितना यानी मुरमुरा का लड्डू बनाना है उतना ले लीजिए। तो यहाँ पर हम ले लिए हैं, यहाँ पर होगा यानी ज़्यादा नहीं लिए हैं, पचास ग्राम के करीब लिए हैं। यहाँ पर दो कटोरी, बड़ा कटोरी से आप इसमें ले लीजिए। और इसको थोड़ा सा ये फूल गई थी तो हम इसको थोड़ा सा गर्म कर रहे हैं। थोड़ा गर्म कर लेंगे तो ये कुरकुरी हो जाएगी और इसका लड्डू जो है तो अच्छा बनेगा। तब अगर आपकी भी लाई फूल गई तो इस प्रकार से पहले लाई को गर्म कर लीजिए, फिर लड्डू बनाइए। तो इसको हम नहीं पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पर चला लिए हैं। तब ये अच्छे से यानी गर्म हो गई है और कुरकुरी हो गई है। तो देख लीजिए हाथों से दबा के तो निकाल लिए हैं। अब चलिए इसी यानी कढ़ाई में हम अब गुड़ का पाक बनाएँ। गुड़ का जो है तो मुरमुरा और गुड़ का लड्डू बनाना है तो पहले गुड़ का पाक बना लेते हैं। इसमें थोड़ा सा हमने चार चम्मच पानी डाल दिए हैं, ज़्यादा पानी नहीं डाले हैं। तो पानी थोड़ा सा गर्म हो जाए फिर इसमें हम गुड़ डाल देते हैं। ये गुड़ हम ऐसे ही डालेंगे, इसको कूट के नहीं डालेंगे। अगर आप कूट के डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, हम ऐसे ही डाल रहे हैं। ये मेल्ट हो जाता है, आसानी से मेल्ट हो जाता है, नहीं ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो इसे गैस को हाई फ्लेम कर दिए हैं तो ये अच्छे से मेल्ट हो जाए। इसको अच्छे से चला देते हैं और ये मेल्ट हो जाएगा गुड़ को। तो इस प्रकार से हम इसको चला देते हैं।
तो देखिए फ्रेंड, अच्छे से मेल्ट हो चुका है। गुड़ का जो है तो पाक बन के तैयार हो चुका है। चलिए चेक कर लेते हैं। तो देखिए एक जगह है, इधर उधर नहीं बह रहा, तो गुड़ का पाक जो है तो तैयार है। ये देखिए, अब इसमें हम जो मुरमुरा को गरम करे थे उसको डाल देते हैं और गुड़ को अच्छे से मुरमुरे के साथ मिला लेते हैं। ये देखिए, गैस यहाँ पे बंद कर दिए थे। अब इसको कढ़ाई को जो है तो नीचे को उतार लिए थे। आप चाहे तो घी यहाँ पे ले सकते हैं, हाथों में लगा सकते हैं थोड़ा सा, नहीं तो फिर पानी हल्का सा लगाइएगा, ज़्यादा नहीं। और लड्डू बना के तैयार कर सकते हैं इस प्रकार से, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। इस प्रकार से आप मुरमुरा का लड्डू बना के तैयार कर सकते हैं फ्रेंड। और ठंडियों के टाइम में तो इसको धूप में बैठ के खाओ, बहुत अच्छा लगता है। ये देखिए, और बहुत अच्छे बने थे फ्रेंड। तो फ्रेंड, ये मुरमुरा का लड्डू बनाने वीडियो और kitchen tips आप लोगों को कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। चलिए अगली वीडियो में फिर मिलते।